नमस्कार व्योस! मैं हूँ अनीश देफकर और आप देख रहे हैं केश का प्राइम टाइम का नंबर वन कारेकरा मार पार मंगल भवन अमंगल हारी यानि सब का मंगल करने वाले अमंगल को हरने वाले प्रभू श्री राम की प्रान प्रतिष्टा वाली मंगल घड़ी आ गई है व्यूस और इसके साथ ही कई विगन संतोशी मैदान में कूद गए है और इस शुब घड़ी पर एक से बढ़कर एक दिशैले शब्दवानों की चड़ी लगा दी गई है कॉंग्रेस नेता उधित राज कह रहे है कि बीजेपी राम को बेच रही है तो विपक्ष के नेता कॉंग्रेस के दिगट नेता अधीर रंजन चौदरी का कहना है कि बीजेपी राम के नाम पर बाजार को गर्म करने में लग गई है लेकिन मुद्दा सिरफ निशने स्तर वाले कॉंग्रेस के बयानों का नहीं है विपक्ष के कई नेता राममंदर के नाम पर इस समय क्रेडिट कार लेकर मार्किट में घूम रहे हैं मैदान में घूम रहे हैं जो कभी राम मंदिर के खिलाब बयान देते थे उनको भी अब राम मंदिर का क्रेडिट चाहिए कल तक जो राम मंदिर को कोस्ते थे वो आज राम नाम की बहती गंगा में धुपकी लगाने के लिए उत्सुक है इन्हें अब इन्विटेशन भी चाहिए आयोध्या जाने का प्रधान मंत्री मोदी आयोध्या जाने पर इन्हें बड़ी तकलीफ हो रही है लेकिन बड़ा सवाल है कि क्या राम मंदिर के नाम पर विपक्ष की दोहरी सियासत अब पूरी तरह से एक्स्पोज हो चुकी है लाल ब्यारी बाट पाई को याद करिये लाल किशडवानी को और आज जो सार्थी बने थे लाल किशडवानी के रत के यानि देश के प्रधान मंती नरेंद्र मोदी वो अगवानी कर रहे है जे जे सी अराम सी अराम जे राम सी अराम जे राम सी अराम जे राम इस सौबर दर आपके खाते हैं मंदिर वही बढाएंगे और तारिक नहीं बताएंगे पूझा नानी अब तो हम बड़े खुशोग जिस राम मंदिर के लिए आपने इतना योगदान दिया वो भी बनकर तैयार होने जा रहा है अजब सियासी विरूद की घजब कहानी देखिये एक वो दौर था जब पूरा विपक्ष बीजेपी को दाने देता था कि मंदिर वहीं बनाएंगे लेकिन तारीख नहीं बताएंगे और एक ये दौर है राम लला की प्राण प्रतिष्ठा की तारीख तैय हो चुकी है और अब विपक्ष के सुर देखिये कैसे बदल गए हैं कि यहांस गवा है कि बीजेपी ने श्री राम चंद जी को हमेशा धुनाने की कोशिश कर दियुक्त स्यासत में घसीड़ा है उनको भगवान राम सब के हैं और किसी के पार्टी का बना लेने का मतलब वेकि धर्म को बेचनी के बराबर है विपक्ष की शिकायत है कि सिर्फ प्रधान मंत्री को ही नियोता क्यों दिया गया सभी पॉलिटिकल पार्टियों को बुलाना चाहिए था तो मंदिर ट्रस्ट की तरफ से इसकी वज़े भी साफ बता दी गए प्रधान मंत्री जी को ट्रस्ट ने आम मंत्री किया है सिर्फ उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री क्योंकि उने तो रिसीप करना है और उत्तर प्रदेश के गवर्नर इनको दो को छोड़कर और कोई राजनितिक बैक्ति इस उस दिन के बैठक में नहीं होगा तुष्टी करण की राजनिती के कारण भगवान राम को कालपनिक बताने वाली उन सब के लिए जवाब है 22 सनुवरी 2024 स्राम जरंभुमिया युद्या जिन लोगों ने राम मंदिर का ग्रोथ किया है भगवान सीराम का ग्रोथ किया है उनके मन में क्या भीत रही होगी यह उनसे कुछ है सवाल यह है कि जो कहते थे आयोध्या में राम मंदिर नहीं बनना चाहिए जो तंस भरे अंदाज में तारीख पूछते थे वो आज इतने हैरान परेशान क्यूं है बड़ा सवाल यह है कि क्या राम मंदिर का अज़र दोहजार चौबीस चुनाओ पर पढ़ने जा रहा है तो बात करने के लिए मेरे साथ आज मौझूद है कई दिक्कत मेमान मेरे साथ पहले मौझूद है पीज़पी के राश्चे परवक्ता डॉक्तर अजया अलोग मेरे साथ मौझूद है लेफ्ट के नेता लेफ्ट आइडिलोग दिवेक शिर्वास्तव जी उनका विनंदर है नेता पी पाठी के शदाव चोहन, साजित रशीदी, मुस्लिम धर्म गुरु उनका विनंदर है मेरे साथ स्वामी धिपांकर मौझूद है अध्यास्पे गुरु जोरदर धालियों से उनका विनंदर है और जंता जनार दनाप का विनंदर है तो टॉपिक आज का है विशे पूरा इंडिया अलाइंस के घड़बंदन का हर एक दल्चाराता मंदर बन जाए तो बीजेपी ने इसमें किया क्या है जो आपको क्रेडिट में ले क्रेडिट कार्ड तो सबका है देखिए सबसे पहली बात कि राम मंदर हमारे लिए कोई वोट का इशू नहीं है बीजेपी जब नहीं बनी थी उसके पहले जनसंग था उसके पहले आरेसेस जो मर्जी आपको करना हो कर लिए राम मंदर इस देश के इस विश्व के हिंदू का संगहर्ष था जो 600 साल आप वो क्या लगता है ये अदालती आदेश के बाद आजी राम मंदिर बन गया तो ये बहुत बड़ी बात हो गई मैं कहता हूं हमारे लिए इस शरम की बात है कि इस राम मंदिर को अपने राम लल्ला को मंदिर में स्थापित करने के लिए हिंदू बहुल राष्ट होने क के बाद हमें 600 साल लग गये क्यों किसके कारण क्या इस देश के हिंदू नहीं चाहते थे कि राम लल्ला मंदिर में आएं किन साजिश्यों के कारण राम लल्ला को एक जोपड़ी में बंद करके रखा गया यही हमारा आस्था यही हमारे आस्था का सौभिमान और यही हमारे आसा के प्रती लोग की जलक और आज अब राम मंदिर बन रहा है तो प्रेडिट ले निकली तो बहुत लोग आ रहे हैं यही कहते थे थे ना से चौबिस साल पहले जब उनीच सो नवासी में जब रायायत रथ यातरा निकली थी अडवानी जी के नेत्रित में आज मैं कहता हूँ कि ग्यारा और तैईस चौनतिस साल के बाद आज वो सपना साकार हो रहा है कि राम मंदिर बनने जा रहा है अब प्रधान मंतरी मोधी कि अगर जीवन की सबसे उपलब्दी बोलेगे तो कहेंगे कि 34 साल के संगहर्ष के बाद मेरे रहते आज मैं राम मंदिर में चला गया हम सब की जीवन की उपलब्दी यही होगी जी और आपने जो बोला एक बात और मैं कह दूँ जी बहुत विशैले शब्द निकल रहे हैं बहुत लोग वह कह रह हमने विश्धर को पाला है हम फुपकार ब्रदाश्ट नहीं करें जी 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 मैं रुकरतों विवेक जी विवेक जी गोलिया चलवाई समाजवादी पार्टी की सरकार ने सदन में अनाउस्मेंट करी देश के पधार मंतरी कॉंग्रेस के नेताओं ने और बोला हम मस्जिद बनवाएंगे अब क्रेडिट भी सबको चाहिए कि हम सब कीवता से बन रहा है राम मंदिर कैसे मिल जाएगा बताइए पहली चीज सरकार का और पार्लेमेंट में चुने हुए जो मेंबर पार्लेमेंट पार्लेमेंट हैं आपके MLS हैं इन लोगों का काम मस्जिद मंदर बन अब इसमें आने जा रहे हैं तो डिवेट का विशाय साब कि मंदिर किसने बनाया यह दिखाता है कि हमारी मानसिकता किस दिशा में जा रही है मेरे मित्र अलोग जी ने बोला हिंदू बाहूल राष्ट्र यह हिंदू राष्ट्र नहीं है यहां पे founding fathers of this nation जिसमें महात्मा गांदी थे उन्होंने एंशियर किया कि एक आदमी का एक वोट होगा चाहे वो हिंदू होगा यह मुसल्मान and we are all equal citizens it is not a Hindu राष्ट तेल thankfully and thankfully because of that मुझ जैसा एक पढ़ा लिखा पढ़ा लिखा वेक्ति जो श्रवास्तव लिखता है क्योंकि बाई बर्थ हम Hindu कह सकते हैं अपने को हाला कि मैं communist हूँ मैं अगनास्तिक हूँ लेकिन मैं भी अपनी बात बोल सकता हूँ क्योंकि religious by gods चाहे वो Hindu धर्म के हो या किसी और मेरी आवाज को आज राम मंदिर बनाना नफरत की बात है राम मंदिर का एक डिस्प्यूट था इस देश के नागरिकों के बीच में था जिसको कोड ने सुल जाया जी उसका एक political party से क्या लेना देना और क्यों लेना देना होना कि सौमी दिपांकर सौमी दिपांकर मैं कहूंगा के आदमी में जहर इतना भर गया है के विश्धरों का वंश सारा डर गया है और कल सुनोगे आदमी के काटने से रास्ते में साफ कोई मर गया है तो मैं पड़ा हैरत में पढ़ता हूँ इसी देश में इसी राज्य में छोटे से जगडे पर उलेमाओं को प्लेन भेज कर बुलवाय जाता था चाटट लखनव तब कोई कुछ नहीं बोलता था कितनी मज्जिते बन गई उत्तर पर देश में कोई एक शब्द नहीं बोला एक तीन देवता हैं अमिश भाई हिंदू धरम के मानने वालों के भगवान राम महादेव और भगवान कृष्ण ये हम लोगों की आस्था का केंद्री नहीं हम लोगों के दिल में धड़कने वाली धड़कन जैसे तक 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 जो करती है न वही और शिव हमारे शीष है द रहा है अटल जी के वो शब्द के धरा को प्लेन करना होगा अडवानी की वो रत यात्रा और उसके सार्थी वने आज वो योध्धा जिसके कारेकाल में ये बना किसने कहा के दस हजार पन्ने इनको ट्रांसलेशन करिए क्यों जल्दी करवा दिया इनका दुख है इनका दु महात्मा गांदी को कोट कर रहे थे मुझे हैरत होती है पूने की यर्वदा जेल में जब अंग्रेजों ने 1932 में कहा कि कॉमिनल अवर्ड और सामप्रदाइक पुरुसकार की गोश्णा की तो महात्मा गांदी तत्शन अंशन पर बैठ गया मरा अंशन पर यह कह करके मैं अ आपके शास्त्रों ने बाटा मुझे मैं डंके की छोट पर कहता हूं अचारे जिसमें आप कहते हैं पूजा कराने का बुजारी बनने का अधिकार एक स्पेशल जाति को मिलेगा बाकियों को नहीं मिलेगा ठीक भाई विश्विश्वर आते हैं उज्जातिवात की काट पी शास्त्र का रेफरेंस दीजिए भगवत गीता के अंदर वन विवस्था के बारे में बोला गया है निकालो जरा जड़ा कॉन से शास्त्र में जाते हैं बदेखिये आपको ने जोड़िये अधिया वन विवस्था लिखी है जातिया उत्कूर वण है क्या उसी से डिस्क्रि बात करी जाती है कि भारत के अंदर जाती बात कब से है मैं पूछता हूँ भगवान राम ने शबरी के बेर का है वाननों की सेरा बराई और एक ब्रामन रामन का वद किया तो कि उस तरही हरन किया था आप बात करते है और भारत तो आधी काल से जातियों में बिलीव नहीं करत और जो पूरे दुनिया में डंका बसता है ना वोमन इंपावर्मेंट होनी चाहिए मादुर्गा भारत के अंदर ही है और भारत के अंदर ही पूजा जाता है मादुर्गा को तो सोचिए किसी और धरम में कोई इस्टरी को भगवान माना जाता है नहीं सिर्फ हिंदु धरम एक ऐसा है जिसमें इस्टरी को ईश्वर का रूप बना जाता है यह फैक्ट है सर तपिप्रत्था इसी देश में थी तो घलत ही ना इस देश में तो घटाए गई गई ना चाहता हूं किसी शास्त्र में जाती का जिकर नहीं है यह आप सब लोग याद रखेगा वर्ण का भी आप ब्रंश हो चुका मैं कहता हूं पढ़िए सर अब गलत है नहीं सर पढ़िए अच्छा बता यह का लिखा है अपनी जिकर कर रहे हैं श्रीमत भगवत गीता अध्याय इसका अर्थ है कि गुण और कर्म के आधार पर मनुष्य का अकलन होगा जाती के आधार पर नहीं वो भी गलत पेश करते हैं तो शदाब चोहान रामलला का मंदिर बना है और नेताओं के बयान आ रहे हैं क्या आपको लगता है बीजेपी ने तो कुछ भी छुपा कर ढखकर नहीं करा एलानिया करा बीजेपी के मेनिफेस्टों में एक बारी नहीं कई बार रहा ऐसा तो नहीं था कि बीजेपी सरकार अगर फुल मिजॉरिट्री से आएगी तो 370 भी हटेगा चाय कोई किसनी चाटी पीट ले राम मंदिर भी कोट के निर्णे के बाद बनेगा कोई कितना भी रोगा ले तो फिर अब अपत्ती क्यों है देखिए बीजेपी तो किलियरली बोलती है कि हमने मंदिर बनवा थी जब बाबरी मस्जित को चंद गुंडों ने दह्शत गर्दों ने शहीद किया वो उस समय भी कॉंग्रेस की सरकार थी और आखरी बात मैं बार बार क्लेम करतें कि हमने किया तो इसका मतलब यह है कि सुप्रीम कोट का जो फैसला था क्या आपके दबाव में था आप यह कहना चाहते हैं कि अस्तरुन गोगई साब को राजेसभा इसलिए भेजा गया कि उन्हें आस्था की आधार पर फैसला दिया नियाय के आधार पर नहीं दिया इसलिए उनको गिफ्ट किया गया कि आप यह क्लेम करना चाहते हैं तीसरी चीज़ नियाय क्या है बिलकुल बता रहा हूं नियाय यह था कि सुप्रीम कोट ने कहा कि वहां मंदिर होने का कोई परमान नहीं मिला कि महां मंदिर गिराकर मस्जिद बनाए गई कुई पर्मान नहीं मिला कि 20 सदी से 60 से तक किए तक पर्माई नहीं था लेकिन मुसल्मानों को जमीन महां देदी गई जब मुसल्मानों किया को जमीन नहीं थी अगर थी तो याल्टरनेट को दिया था किसी लिए तो हम सुप्रीम कोट गए तब किसका दवाव था गए ना सर सत्य को 10 साल पहले भी कोई नहीं चुपा चका और 500 साल पहले भी कोई नहीं चुपा सका आज थाक सुनिए तो कैसे तो बज़िए श्री राम से ज़्यादा जितना प्रेम मैं करता हूं प्रणमन का अवद्गिया था पर्षुराम जी से भी क्या मसलह था क्योंकि हमेशा कभी ब्रामन नहीं चाहता है कि छत्रियों का राज काम हो इसलिए आप आप अब भगवान राम थे प्रेम आप से जादा कोई क्यों नहीं कर सकता कारण कारण ये है कि श्री राम को और हमा तो आप कहा है तो बोल रहा हूं। कि श्रीराम के नाम पर बहूत दूर है हम यह क?", हमास चोड़िये दादा बहुत दूर है हम यह क्या रहे हैं कनिया का राजिस्थान में क्या बोल कर किया गया यह तो राजिस्थान नजदीखिए किसी को नहीं है और इजाजत क्यों मिलता आप लोग जानते हैं इसलिए मिलता है कि हम लोगों को बांट दिया जाता है राम बद्राचारे जी है तुलसी पीट के और उनकी गवाही के बाद ही राम लला विराजमान हो पाए इसलिए उन्हें शच्चत नमन है उन्होंने प्रधान मंत्री का आज जब स्वागत कर रहे थे चित्रकूट में उन्होंने बोला कि मेरे सामने अगर भारत मा खड़ी हो तो मेरा पहला नमस्कार भारत मा को होगा क्या आपको लगता है रशीदी साब जो सवाल है इस समय की भगवान राम इस देश की वास्त्वित्ता है भगवान राम इस देश का परिचे है भगवान राम इस देश की आस्ता है और भगवान राम का भवे डिवे मंदिर जब सुरूप ले चुका है मंदिर बन रहा है 22 जन्वरी 2024 को प्रदान मुन्ती प्रदान परतिष्टा करेंगे तो रोने से क्या होगा तो बुरा भला भुलने से क्या हो गया तो गाली देने से क्या हो जाएगा कुछ बदल जाएगा क्या देखिए राम के अस्तित्व को को नहीं मानता सेक्डो साल पहले अल्लामा इकबाल ने इमाम हिन्द कहा उनको इसमें कोई दोराई नहीं है हरादी मानता है लेकिन जिस राम की बातों को लेकर आप कहते हैं देखा नहीं है आप आप देखें अंदे की कर रहे हैं आप किस तरह अंजान बन जाते हैं अब सुनी मेरी बात पूरी होने लिए देश के राष्टपत्री की बात करें जिम्मेदारी से करें बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ और आज भी मैं दावे के साथ कह सकता हूँ प्राइम मिनिस्टर गए हैं जाएंगे सारी दुनिया जानती है लेकिन कोंग्रेस उसकी मार्केटिंग नहीं कर पाई बीजेपी नहीं मार्केटिंग कर ली पार्टी है विए विए जिसे अब लेकिन कोंग्रेस उसकी मार्केटिंग नहीं कर पाई बीजे पी नहीं कर ली और उस मार्केटिंग का फाइदा उठा कर जिस जज़ने उसका फैसला सुना उसको राजरी सबस्क्र चेरें कॉंग्रेस मार्केटिंग ने कर पाई चाहएं करक्रेइं आज कें आप कॉई आभर मार्केटिंगि ना करें आदमी कैरे आप कोई मार्केटिंग lock अच्छा dias na बुरा मतानिए का मदर में मंदिर में बीच में जी में चीजी में कॉन पूजा करेगा कौन मोलवी रहेगा या नहीं रहेगा क्या हम हिंदु करेंगे मुसलमान तो डिसाइड नहीं कर रहा है कैसे इन्होंने कहा कि दलित को नहीं मिलेगा इसको नहीं मिलेगा इनको क्या पता है हम इनके धर्मों के बविशे में इंटर्फेर नहीं करते हैं ये इतने कटर हैं कि अगर इनके धर्म के बारे में गलती से किसी के मुझ से निकल जाए तो सर्तन से जुदा के नारे लगते हैं ये हमने देखा है ऐसको और एक मिनट हम नहीं चाहते हैं कि ये तहे करें कश्मीरी जिहाद को अदुसरी बात हमने तो कभी नहीं हूँ और आप पूरे मुसलमान समाध को दो रही हैं नहीं ले सकते हैं ठीक है तो लोई रहा हूँ हाँ हाँ हमने तो कभी नहीं का कि शिया सुन्हीं कि अधूरे कि नमाज पढ़ने क्यों नहीं यह ए नहीं कर देख सब और खिर से जवाब लूगा थे अधूर मंदिर नयास का पहला पहला शिला एक शेडियूल कास के लोग ने डाला का मिश्यर चौपाल उसके तो जबान नहीं आती अब कहते हैं कि अरे आप तो आप तो शुरू से नास्तिक रहे हैं आपको इस देश के धरम के पंजाद मत्व भी नहीं हैं आपकी बात क्या करनी हैं इनको तो राम मंदिर ब सब्सक्राइब करें मेरा मेरे मित्र से यह प्रात्र है मतलब प्रधान मंत्री मोधी को संबोधित कर रहते हुए उन्हें नहीं बोला तो मैं समझता हूं कि भारत के लोगों के लिए श्रीमत भगवत गीता अपने आप में एक अधबुत और अनोका ग्रंथ है जो जीवन ज सब्सक्राइब करेंगे तरह आप क्या पहनेंगे क्या खाएंगे क्या बोलेंगे किस दिन क्या बंद हो गया यह डिसाइड करना चाहते हैं अभी आप इनके डिसाइड करने पर बोल रहें ने यही तो करते आए हैं संचुरीज से संदियों से क्या करतें आए हैं इसको छूओ स्वाभी विवेकानद ने कहा था ओए जब कोई धरम बदलता है तो हिंदुधरम का समक्ष एक शत्रु खड़ा होता है उनकी बात से इत्तफाक रखतें ने उन्होंने यह भी कहा अपनी बात क्या दूँ अब अपनी बात अब अमबेड़कर जी की सुनिए जिस दलित दलित कहकर आपका पांच चार मिनट बीता उन्हों नहीं अपनी पुस्तक हुआ शुद्रा के चैप्टर नंबर वन पैराग्राफ नंबर थीम में कहा कि वो शुद्र का जिकर एक आम आदमी से ही नहीं गलत बोल बोल के तो आदम हम सब खंडित क्यों हम लोग हिंदू थे हिंदू है और हिंदू रहेंगे बाटने से बटे यह नहीं जाती की काड़ आपको लगता है राम है दादा मैं समस्ता हूँ कि राम से बढ़कर है कौन बताइए कौन से राजा रजवारा या राजा के हां वो ठेरे किस के हां ठेर आदिवासी बनवासी गिरवासी मला केवट के हम उठेरे इसलिए राम राम थे और मर्यादापूर्शोतम थे एक में वो चीज़ हमाज में को नहीं हुई एक हाथ कंगन को आर्सी क्या पड़े लिखे को फार्सी क्या यह सामने यूथ बैठा है हिंदू होने में बिलीव कर करते हो ना तो बटो मत मैं रोचक है और ताली बजाओ यार मेरा मन करना में ताली बजाओ मतलब के इतना गजब जीए इतना गजब से बाटते आया है में सत्ता में रहने के लिए दर्म का दर्म की आडवर यह सदियों से बढं करते हैं इतना सुनिए आज 337 से जातियों में बटे हिंदूों को एक कर रहाए यह यह इस्टोडियों में बैठ कर बाठते हैं और इनों आउती हों एक पार्टे के लिए माई भारती के राक्त के बिंदू बाटे जाएंगे जातियों में बाट कर बिंदू बातए जाएंगे जीजिधु ब department लेकिन नेकिन ये शदाब आपके बाता हूँ मेरा आहं बहुत सीधा और डारेक्ट सवाल है आप से और सवाल यह है क्या यही काथ है क्या यही काथ है जो जातिय जन्ग naught हम लाएंगे लेकिन यह कह रहे है राम लला हम आएंगे क्या राम जातियों की भी काथ है जो इंडिया गढ़बंदन विपक्ष करना चाह रहा है इसमें कोई दोरा है नहीं कि श्रीराम ने कभी भी भेदभाव नहीं किया सबरी के बेर खाये हो चाहे आदिवासी मला केवट के यहां विश्राम किया हो उसके यहां अपनी राद गुदारी हो लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आज सरकार में बैठे वे लोग वही कर रहे है मेरा सवाल भी है आज क्या हो रहा है उन्होंने सीता जी की रक्षा के लिए रामल का वद किया था लेकिन आज हिंदुस्तान के अंदर हर घंटे चार घंटे चार घंटना इसी होती है जा महिलाओं का उत्फिलन किया जाता है रोजाना डकेती डलती है हत्याय होती है अपराद होता है अपराद मुक्त नहीं हुआ है जिस दिन शिरी राम से सच्चा प्रेम होगा उस दिन महिलाओं के लिए कुछ ऐसा कार्य करेंगे जिससे महिला सरक्षीत रहा है जिस यूग में हम ऐसी बात कर रहे हैं हम सपना देखने की बात कर रहे है की कौई अपरात नहीं होगा कुछ नहीं होगा जब राम का भी यूग था तब भी सीदा हरण हो गया था लेकिन हरं राम राज्ये तब होगा जब एक भी कुछ नहीं होगा मतलब नरेंदर मोगी से उमीद लगानी तो ठीक है लेकिन आप ऐसी उमीद कर रहे हैं कि आप क्रेडिट लेना चारे हैं और आप रामलला को अपना बता रहे हैं पर जब राम मंदर का केस चल रहा था था अ आपने 20-28-28-28 लोयर हायर किये थे कि राम मंदर ना बन पाए तब रामलला आपके नहीं थे पब्लिक को कैसे चुप कराएंगे बताईए विवेक जी कैसे क्रेडिट मिल जाएका का अंगरेस को मैं फिर यह कहूंगा कोई क्रेडिट नहीं ले रहा है कोड का एक डिसीजन का अरगे ने आ हमारा जो देश है यह बहुत डाइवर्स है अने को जाते हैं अने को धर्म डिस्पिूटस थे अते रहेंगे हमारी एक ववस्ता है हमारा मीडिया है हमारे कोर्ड से करोगा इंन्होंने कहा जब वात हुई कि गीता को राश्ट्री गर нат export कर दिया जढ़ आघ कि इन्होंने का यह समविधान बदलना चाहते हैं। एंवा बताईए, कोज में किस की शपत नीजाती है। कि कि मैं जो कुछ कहूँगा सच कहूँगा सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा। तो गीता समिधान का हिस्सा नहीं है और आश्रिया गरंथ हो गया तो समिधान बदल जाएगा ये इनकी सोच यूज जेटीन इंडिया पर आश्रिया जाएगा तो गया तो गया तो गया तो गया तो इस्राइल पर बरबरता का आरोप लगाया साथी पूरी दुनिया से गाजा में जिंदगी बचाने की अपील की है सेयुक तुराश्ट की बैटक में जॉर्डिन के विदेश मंत्री ने जंग के लिए इस्राइल को जिम्मेदार ठेराया और कहा गाजा में इस्राइल ने मासूम बच्चों तक की जान लिया बेल्जियम में फिलिस्तीन के समर्थन में लोगों का प्रदर्शन, फ्रुसेल्स में यूरोपीय संग शुकर सम्मिलन स्थल के बाहर जमाऊए लोग इस्राइल युदविराम की बात गी इस्राइल की प्रदान मंतरी बिन्दामिन नितन याहू ने अपनी सेना को हमास को कुचलने का निर्देश दिया और का कि जंग अब अंतिम चरण में है इस्राइल की सेना ने साथ तक टूबर को हमास के रड़ाकों की बरबरता का वीडियो जारी किया आतंकियों के अमले में कई नागरिकों की जान गई थी लिबनान में हिजबुला के आतंकियों के खिलाफ इस्राइल की विदेश मंत्री का जंग का एलान का अपने अस्तित्तों को बचाने के लिए हम लड़ते रहेंगे आईडियेफ के जमीनी हमले के बाद हमास के आतंकियों ने गाजा से इस्राइल पर कई रॉकेट दागे हैं फिर एक बार आइन डोम ने सभी रॉकेट को मार गिराया है इस्राइल की तेल अवीव में हमास के खिलाफ सरकों पर उत्रे हैं लोग हमास से बंदकों को रिहा करने की मांगी इस्राइल की सेना ने गाजा में घुस कर हमास के ठेकानों पर अमला किया हमले में हमास की कई आतंकि ठेकाने तबा हुए हमास का गोला बारू डिपो भी ध्वस्त होने का दावा किया इसराइल और हमास युद्ध के बीच एरान ने बड़े स्तर पर सैन्य प्रसिक्षन अभ्यास की घोशना की इरान को अमेरिका ने बड़े हमले की च्वेतावनी दी है इसराइल ने इरान पर हमास के आतंकियों को ट्रेनिंग और हतियार देने का आरोप लगाया 500 से जियादा आतंकियों को ट्रेनिंग देने का दावा है जमीनी अमले के बाद इसराइल के लड़ाकों विमानों ने गाज़ा में तावट दो रॉकेट बरसाए हवाई हमले में गाज़ा को बड़े नुकसान का दावा किया इसराइल के किलाव जंग के लिए गाज़ा में बड़े स्तर पर भरती अभियान चल रहा है अब तक 30 लाग से जियादा लड़ाकों की भरती की गई है इसराइल की सेना ने गाज़ा बॉर्डर से लगे शेरों में हमले का अलर्ट जारी किया हमास की तरफ से बड़े हमले की आश्रंकर जताई नागरीकों को सुरक्षित ठिकानों पर जाने के लिए कहा गया लिबनान में इस्राइल की सेना के हमले में हिजबुला के दो और लड़ाके धेर हुए साथ अक्टूबर से अब तक हिजबुला के 46 लड़ाके मारे जा चुके है इस्राइल से जारी जंग में गाजा की अर्थ व्यवस्ता खुभारी नुकसान पहुचा एक रिपोर्ट के मुताबिक गाजा को फिर से खड़ा होने के लिए अर्गो डॉलर की आर्थिक मदद की जरूरत है गाजा में इस्राइल की जमीनी हमले के बाद हमास ने किया पलटवार इस्राइल में कई मिसाइले दागी और भी बड़ा हमला कर सकता है हमास इसराइल के खिलाफ हमास के आतंकियों के नए प्लैन का परदाफाश ग्यूरिला युद की तैयारी कर रहे है हमास के आतंकियों गाजा में ग्यूरिला युद की ट्रेनिंग जारी है हमास के आतंकियों ने गाजा में सुरंगों का जाल बिचाया है सुरंगों में हत्यारों को अच्छ जकीरा जमा किया सुरंगों से आतंकी इस्राइल पर रॉकेट हमला कर रहा है इस्राइल की सेना ने गाजा में हमास की सुरंगों को तभा करने का प्लैन बनाया चुन चुन कर इस्राइल के आतंकियों को सुरंग पर रॉकेट और बंबर सा रही है गाजा में हमास की सुरंगों से आतंकियों को बाहर निकालने के लिए इस्राइल की सेना का प्लान तयार है सुरंगों में भूमध्य सागर से पानी भडने की व्योजना सुरंगों से बाहर आते ही आतंकियों को मार गिराएंगे सेन इसराइल ने 7 अक्टूबर के हमले का एक और वीडियो जारी किया वीडियो में इसराइल के सेन एक बहादूरी के साथ नागरिकों को बचाते दिख रहे है साथ अक्टूबर को इस्राइल पर हमले के लिए प्रधान मंच्री नितन याहू ने जांच खिया देश दिये का सुरक्षा में चूप के लिए जिम्मधार लोगों पर कारवाई होगी इस्राइल पर हमले के लिए हमास ने दो साथ तक प्लैनिंग की थी पस्ट्वी मीडिया का दावा सुरंगों में लैंड लाइन पोन का इस्तवाल हमले की प्लैनिंग में किया गया है इस्राइल से युद्ध के लिए हमास के 500 लडाकों को इरान में ट्रेनिंग देने का दावा अमेरिका के एक अखबार ने दावा करते हुए का कि इरान ने आतंक्तियों को बंदग बनाने की ट्रेनिंग दी थी हमास के साथ जारी युद्ध में मारे गई इस्राइल के 310 सेनिकों की पैच्छान हुई परिवारों को सौपे जाएंगे सेनिकों के शब्ध हमास ने बंदक बनाए गई लोगों पर बड़ा बयान दिया इस्राइल के हवाई हमलों में 50 बंदक के मारे जवाने का दावा किया इसराइल से बंदक बनाए गए लोगों पर इरान की विदेश मंतुरी का बड़ा दावा का हमास बंदकों को रिहा करने को तयार है सैयुक राष्ट मास अभा की बैटरक में इरान की विदेश मंतुरी ने कहा बंदकों की रिहाई पर कतर और तुर्की के साथ हमास से बाचीत के लिए इरान तयार है इसराइल के युद्ध कैबिनेट ने प्रदर्शन कारियों पर बड़ा फैस्टा लिया प्रदर्शन के दौरान रास्ता रोखने और हालात बिगरने पर पुलिस को गोली मारने का आदेश दिया एक रिपोर्ट के मुताबिक गाजा में 1600 लोगों के लापता होने का दावा है जिसमें 900 बच्चे भी शामिल है लापता लोगों के मलवे में दबे होने की भी आशनका इस्राइल हमले के बाद गाजा में स्तिती बत्तर हुई लोगों को मूल भूत आवश्चक्ताओं का भी आभाव महामारी फैलने का भी खत्रा बढ़ा इस्राइल हमाज जंग का अंतरराश्ट्वे बाजार में कच्छे तेल की कीमत पर असर पढ़ रहा है कच्छे तेल की कीमत फिर एक पी सदी बढ़ी इस्राइल और हमाज के बीच 21 दिन भी जंग जारी अमेरिकी कंपनी ने गाजा की यूद से पहले और बात की तस्वीर को जारी किया जिसमें चारो और तबाही के निश्रा दिखाई दिए गाजा में हमाज के ठिकानों पर इस्राइल की सेना कितापट तोड़ हमले हो रहे हैं हमले में 77 लोगों की मौत का दावा हमास ने रफाह सीमा खोलने के लिए मुस्लिम देशों से बड़े सतर पर प्रदर्शन की मांग की साथी इस्राइल के खिलाफ एक जुट होने को कभी कहा इस्राइल के इनन देने से इनकार के बाद गाजा के अस्पतालों में हालाग विगडे आपात कालीन वार्ड को छोड़कर सभी वार्डों में काम बंद है डबलू एचो ने गाजा में मूल भूत सुविधाओं के अभाव होने की बात को कहा है और कहा कि इननन की कमी की वड़ा से 35 में से 12 अस्पताल बंद हुए गाजा में इननन की किलत पर इसराइल की सेना का बड़ा दावा का हमाज के कबजे में 5 लाक लीटर से अधे की इननन इसराइल के खिलाफ इननन का इस्तिमाल कर सकता है हमाज हमास और इस्राइल के युद्ध के बीच गाजा में अब तक 32 मस्जिदे तभा बंधग बनाए इस्राइल के लोगों को रिहा कराने के लिए आईडियेफ के गाजा में हमले है जारी इस्राइल से जारी जंग के बीच गाजा में स्वास्ते सुविधाओं से पूरी तरह बंध हो चुकी है इंदन की कमी से अत्पतालों में भरती मरीजों को नहीं मिल रहा है लाज यूएन ने बड़े संकट की चेतावनी दी है इस्राइल और हमास युद पर बृटेन के आपात कालीन फ्रतिक्रिया समीति की बैचक होई बैचक में युद को रोकने और गाजा से अफ़ी अपने नागरिकों को निकालने पर चर्चा हुई इस्राइल की एफोस ने गाजा में हमास के धाई सौ से ज्यादा ठिकानों पर दागे है बम हमले में हमास की आतंकी सुरंग गोला बारू डिपोद ध्वस्त हुए इस्राइल की सेना ने हमास पर आम नागरिकों को धाल बनाने का आरोप लगाया हमास पर गाजा चोड़ रहे लोगों को रोकने का भी आरोप लगा आईडिएफ ने गाजा के एक नागरिक से हुई बादशीत का ओडियो जारी किया इस्राइल की सेना ने उत्री गाजा में हमास के ठिकानों पर हमला किया टैंकों से आईडिएफ ने आतंकियों के कई ठिकानों को द्वस कर दिया है अमेरिका की मिशिगन युनिवरस्टी के छात्रों ने फिलिस्तीन के समर्थन में वॉक आउट किया गाजा में इस्राइल के हमले के विरोध में नारेबाजी की गई इसराइल में हमास के आतंकियों को आईडिएफ ने धेर किया काई नागरिकों को भी आतंकियों के चंगुल से बचाया है कोलंबियों ने गाजा के लोगों के लिए मानवी असायता भेजी और युद के हालात पर चिंता जताई इस्राइल में पसे अपने नागरिकों का रेस्क्यू करेगा कॉलंपिया अमेरिका ने इस्राइल के मदद के लिए पस्चिम एशिया में फाइटर जेट F-16 तैनाथ किये अमेरिका अपना Patriot Missile Defense System पहले ही पस्चिम एशिया में भेच चुका है गाजा में इस्राइल के हमले से बच्चने के लिए करीब 6 लाख फिलिस्तीनियों ने यूएन के शनार्थी शिविरों में पनहा ली, कैंपों में लोगों के रहने और उनके खाने पीने का पूरा बंदोबस्त क्यूबा में फिलिस्तीन के राद्दूत ने इस्राइल और हमास के भी च्युद बढ़ने के चेतावनी दी साथी गाजा में सीजफायर की मांग दिये पश्विमेश्या में तैनात अमेरिका की पौज पर इरान का बड़ा हमला हो सकता है अमेरिका की कूपिया रिपोर्ट के मुताविक इरान ने समर्थन वाले संगटनों को हमले की जिम्मेदारी दे दिये सैयुक्त राष्ट में अमेरिका ने इरान को सीथी चेतावनी दी कि कहा अगर इरान उसके सेंडिकों को परिशान करता है तो अमेरिका इरान को छोड़ेगा नहीं इसराइल पर हमास के अमले में मरने वाले अमेरिकी नागरिकों की संख्या बढ़कर 33 होई सायुक्त राष्ट सुरक्षा परिश्ट में अमेरिका की विदेश मंतरी एंटिनी बिलिंकन ने ज्यानकारी हुई इस्राइल ने हमास से बिना शर्थ बंदकों की तुरंत रिहाई की चुतावनी दी अमेरिका में इस्राइली राद दूत ने कहा कि हमास को बंदकों की रिहाई का आखरी मौका आई इस्राइल के पीएं नितन याउ के बेटे यायर नितन याउ के अमेरिका में होने का दावा अमेरिका में यायर की ली गई एक फोटो वाइरल हुई हमास के खिलाफ जंग जारी होने के बाद नितन याहू के बेटे अभी तक इस्राइल नहीं आये हैं जो इसकी वज़ा से इस्राइल के सेनिकों ने नाराज़गी जाहिर किया मिस्र की रादारी काहिरा में कई जगहों पर इस्राइल के हमले के विरोध में प्रदर्शन हुआ फिलस्तीन के समर्थन में प्रदर्शन कर रहे करीब सौ लोग के रफ्तार लगतार दूसरे दिन इसराइल की सेना का ग्राउंड ओपरेशन गाजा में घुसकर हमास के ठिकानों को बनाया निशाना गाजा में ग्राउंड ओपरेशन की चर्चाओं के बीच इसराइल ने बदली वार की पूरी रनीती इसराइल की सेना का दावा हमास के छिकानों पर टैंक और बमों से हमला कर लिया गया बदला इस्राइल की सेना के हमले के बाद हमास ने भी इस्राइल पर रॉकेट और मिसाइले दागी हमास ने दक्षन इस्राइल के शेर इलत पर लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइल आईश टू-फिफ्टी से हमले का दावा किया इस्राइल की सेना ने गाजा में हमास के ओपरेशन हेड कोटर पर दांगी विसाईले हमले में हमास के कई लड़ाकों के मारे जाने की खबर इस्राइल ने उत्तर कोरिया और इरान पर हमास को हत्यार देने का आरोप लगाया कहा हमास ने हमले में उत्तर कोरिया और इरान के हत्यारों का इस्तिमाल किया इसराइल से जारी युद्ध के बीच रूस का समर्थन पाने के लिए हमास के चरम पंतियों का एक दल मॉस्को पहुचा रूस पहले युद्ध के लिए अमेरिका को जिम्मधा ठहरा चुका है गाजा में इसराइल की सेना के हमले हैं जारी इसराइल ने हमास इंटेलिजन्स के डेप्टी हेड को मार गिराने का दावा किया डेप्टी हेड पर इसराइल पर हमला करने वाले मुक्ठ कमांडर यहाया सिन्वार के साथ मिलकर काम करने का आरोग है इस्राइली सेना ने हमास के तीन सीनिय कमांडर को मार गिराने का दावा किया इस्राइली सेना के मताबिक 7 अक्टूबर को इस्राइल पर हमले में शामिल थे ये तीन इस्राइल से जारी युद्मे गाजा में अब तक 29,000 से ज्यादा इमारत के तभा इस्राइल के हमले में सबसे ज़्यादा पूर्वी गाजा को नुक्सान तो उच्छा है इस्राइल की सेना ने लेबनान की मोटरोला भारत का सबसे अच्छा 5G स्मार्टफोन ब्रैंड प्रेजेंट आर पार में आज का मुद्दा वेलकम बाक व्योज आप देख रहे हैं न्यूज एठीर इंडिया पर आर पार का आज का अडिशन और आज प्रणार मंत्री मोदी चित्र कूट के दोरे पर हैं दोरे पर थे और उनने बहुत बड़े बयान दिये हैं अब रुक करेंगे एक्सपर्ट का और उनसे जवाब दानेंगे आप देख रहे हैं देश का नंबर वन कारिकरा मार पार कॉंग्रेस के वक्ता से सवाल है विपक्षे की आप अभी तो राम की रिडिट की बात करते लेकिन आप इने 2008 में सुप्रीम कोड को का दा कि राम काल्पनिक है तो आज आप क्रिड़ की बात कैसे कर सकते जो आपने राम को काल्पनिक माना है ये कॉंग्रेस कॉंग्रेस ये जो कोट वाला था हाला कि आप कॉंग्रेस के नहीं है लेकिन कॉंग्रेस को कैसे क्रिड़िट मिल जाएगा आप खुछ जानते हैं कॉंग्रेस ते क्या क्या करम करे है मैं तो कई बार क्या चुका हूँ कि कांग्रेस का हाल ये हो चुका कि ना वो इधर के रहे हैं ना उधर के रहे हैं सारा सारा पूरा जो परकरिया है वो कांग्रेस के दोर में हुआ अगर बाबरी मस्जिद को गुंडे शहीद ना करते मूर्ती ना रखी जाती हम अपनी जनरेशन्स को बताएंगे अपनी आने वाली नसलों को बताएंगे कि बापरी मस्जिद थी और हमारे लिए हमेशा ता कयामत तक बापरी मस्जिद रहेगी यह मेरा बिलीफ है आपकी आस्ता आप कुछ भी करिए लेकिन मेरे लिए मस्जिद पर अभी आप कहरें हम सम्विदान को मानते हैं और अभी आप कहरें हमारे लिए तो कोट के लिड़ने के बाद भी वापरी मस्जिद रहेगी यही आपको एक्स्वोस कर देता है तो राम लला के मंदर को आप मस्जिद क्यों मारेंगे यही आने वाली नस्ट्रों को भी बढ़काएंगे अरे महरा सुन तो लिजे पाद सुना दीजे इसी सम्विदान ने मुझे इजाज़त दी है कि अगर सुप्रिम कोर्ट आपकी आस्था के खिलाफ फैसला करे या सम्विदान के खिलाफ फैसला करे तो आप किटिशाइज कर सकते हैं इसी सम्विदान ने मुझे इजाज़त दी है तो आप कैसे कह सकते हैं कि मैं नहीं बोलूँगा मैं तो बोलूँगा मेरी आस्था है बाबरी मस्जिद मेरी आस्था है और मेरी आस्था को कुछला गया और जिसने उस आस्था को कुछला है उसको ठीक है कि हम ता उम्र तक बताएंगे कि वो बाबरी मस्जिद थी आने वाली नसलों को मैं समस्ता हूँ कि आगे आने वाली पीडियां और नसले बेहद एजूकेटेड होंगी उलजेंगी नहीं दो तरफ होगा एक तरफ क्रिशन हो हिंदू हो मुस्लिम हो सिको इसाई हो हो ऐसे मगर ऐसे ना हो कि जहां फिर से डिवाइड जैसे सिच्वेशन हो मिटा यही सबसे बड़ा दुख है कि जिस डलित ने हिंदुस्तान को समविधान दिया आज उसी दलित के मानने वाले लोगों को इस तरह से कुछला जा रहा है और इस तरह से उनको मंदिर में इंट्री देने की बात नहीं की जा रही है सच तो आजकल जूटी होता है इस देश में किस दाने को मंदिर में घुषने के नुबतिरी बार बार जूट बोल रही है हमारी धार्मी प्रतिष्थानों पे डिपनी करने का इन अधिकार नहीं मेरे शहर में त्रीपुर माबाला सुद्री का इप अभी वहां मेला भरता वहां हर व्यक्ति आया सर और किसी नहीं सवामी जी से आपने कहा कि अमयान कोई भी जाती के अंदर बेदवाव नहीं है तो मैं बताना चाहूंगा कि जब पुराने जमाने के अंदर लोगों के गले में आडिया और पीछे जाडू बांधी जाती थी वह लोग कहां से आते देगा वह वह कहां से आते देदे और सब्सक्राइब जाता है और मैं बोलना भी नहीं चाहता चोड़िये मैं काम की बात बताता हूं उस समय में जो घटना घटी दादा उसकी वज़े से मैं शमा प्रारती हैं मगर आज को क्यू भी गाड़े हैं आज तो यह को कर चल सकते हैं आज जातिवाद सब्सक्राइब इधर आई इधर आई आप जबाद आप से कहने के लिए यहीं आ गया उस समय जो हुआ गलत होना नहीं चाहिए कोई इस देश में दलित नहीं ता दादा इस देश में शबरी के जूटे बेर खाने वाला इस देश का तिर लोग की नात ता जिसके हाथ में तरशूल है मगर फिर भी एक बात कहूँगा कि अगर जो कुछ पूर्व में हुआ दलित में एक बच्चे को अंदर जाने से रोका गया मैं खुछ जाकर के उसे बीतर दर्शन करा कर लाया मैं एक चीज के सकता हूँ हम चीजों को सुधार सकते हैं ना हम सुधार सकते हैं ये खड़े हैं भाई साहब इनसे पूछिया हमारे अपने कोलीजों में कहें हमारे नाम कारेक्शन खतम कर दिया दो परसेंट तक है उड़ा दिये पूछिये इंसे और क्या क्या कर गये थे दोक्तर भीर भीमराव अंबेडकर उनकी एक पुस्तक थी अंबेडकर जी को आप मानते हैं जरूर सुनिएगा उनकी एक पुस्तक थी भारत और पाकिस्तान का विभाजन उसे पढ़िएगा आप आपको इनकी बात जूटो आप जेविए प्याइब लिए इन्होंने बोला था कि मनिपूर वाली जो महिला का वीडियो लीक हुआ था उस पे परधान मंत्री को इन्होंने डेट गंटे बोलते हुए देखा बिकिस बानों के अपराधियों को फूल माला पहनाएगी उस पे परधान मंत्री को बोलते हुए आपने कब देखा इनको इंटरस्ट नहीं है मैं भी एक हिंदू हूँ पर मैं अपने धरम को लेके कट्टर नहीं हूँ मेरा गोशन यह कि लक्ष्मन जी ने क्यों नहीं खाये थे उनके मन में शंका क्यों आई अब मैं अपनी बात करूए ल मैं कम्प्लीट करदूं कि हमसे जब पूछा गया के आप राम लक्ष्मन और भरष शत्रूगन की बात करते हैं वह वह भी चार भाई थे और भी चार भाई थे उनकी चर्चा क्यों नहीं करते हमारे में और उनमें थोड़ा सा फर्क है हमने पिता के सामने तस्तरी में सजा करके उनकी गर्दन नहीं बेचा अब बिलकिस बानों पर क्या बोलेंगे मैं एक चीज कहता हूं चाहे देश की बेटी कोई हो उसमें हिंदू और मुस्लीम में पर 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 पौकते हैं ये प्रिप्लान है सब नहीं क्या होता दो मिलट रुके बाद में गलत किया मैं अब एक बात तुमसे कहना चाहता हूं कि तुम जानते होंगे दिल्ली में कितने चाकू मारे उसके माथे में किसने कंड़म क्या पूछिए आपके शो में किया आगे आ तो बात हूई राम और लक्षमन की बात हुई यह गत्तों घृसे मुं गृए फारत जैसे मुल्क में भारत जैसे देश भारत वर्ष ने चार भाई देके एक राम लक्षमन और भरत देखे एक दारा शिकोर औरंग जेब देखे औरंग जेब और उसके भाई देखे एक भाई ने अपने भाई का सिर काटके अपने पिता को गिफ्ट भेज दिया जेल के अंदर और दूसरी तरह भरत ने खड़ाओं रखकर अपने भाई की राज करा तो हम अपने घर में कौन चाहते है राम भरत और लक्षमन चाहते है या औरंग जेब चाहते है ये निन्ने हमें खुद करना है अपने अपने घरों के अंदर कोई हिंदू हो, मुसल्मान हो, सिख हो, इसाई हो निन्ने वो खुद करे कि उसे अपने घर में अपने बच्चे कैसे चाहिए राम लक्षमन भरत जैसे चाहिए या औरंगजेव जैसे चाहिए निन्ने मैं आप पे छोड़ता हूँ मैं तरफ फैक्ट्स बता रहा हूँ प्रधार मंत्री मोदी ने चित्रकूट में कहा और बड़ी महत्पून बात बोली और प्रधार मंत्री ने बोला कि संस्कृत जैसी भारत की संस्कृती को पिछना बताने वाले एक हजार साल से हारते आए हैं और आगे भी हारेंगे गुलामी के एक हजार साल के कालखन में भारत को तरह तरह से जड़ों से उखाड़ने का प्रयास हुआ इनी में से एक था संस्क्रीद भाषा का पुरा बिनाश इस मानसिक्ता के लोग पिछले एक हजार साल से हारते आ रहे हैं और आगे भी कामियाब नहीं होंगे लेकिन अब मैं आपको विपक्ष के दो दिगज नेताओं के दो पुराने बयान सुनाता हूँ जिसे सुनकर आपको विपक्ष की डबल सियासत यानि दोहरी सियासत और राम मंदिर के नाम पर दोहरे चरित का अंदाजा लग जाएगा सुनिये ये दोनों बड़े फेमस नेता है जब बाबरे मस्जिद का ध्वान सुआ तो मैंने नानी से पूछा नानी अब तो आप बड़े खुश होगे अब तो आपके भगवान राम का मंदिर बनेगा मेरा राम किसी की मस्जिद तोड़के ऐसे मंदिर में नी बस सकता I also believe that no good Hindu would have wanted to see that temple built by demolishing somebody else's place of worship जी अब दिपांकर साब इन सब को credit चाहिए डॉक्टर अजया लोग इन सब को credit चाहिए चाहिए अर्विंद केजरिवाल कह रहे थे मेरी नानी को पसंद नहीं आएगा इस तरह का मंदिर जो बनेगा लेकिन अब तो अर्विंद जी भी जाना चाहते हैं कॉंग्रस के नेता भी जाना चाहते हैं सब जाना चाहते हैं और सब invitation भी जाते हैं देखे हमारी संस्कृति जो प्रधानमें जी ने भी कहा है कि हजार साल से लोग कोशिश करते आए कि संस्कृति की संस्कृति को नश्ट करने की तो इसका क्या मतलब है ये हमारे अजे भारत की संस्कृती है जिसमें पूरा हिंदुस्तान शामिल था जिसको मकंड हिंदुस्तान कहते थे जिटको इन जैसे लोगों ने बाटते बाटते करके अब इतना चोटा सकर दिया है लेगिन हमारी संस्कृती खतम नहीं हुई और ये उसको तोड़ती है विद्वन्स करती है नारे लगाती है सिर्फ पॉलिटिकल गेंज के लिए क्या वो सही है आपको अगर अगर आपको उस मस्जूत को अटाना था होट के दू होटाते आप भीड लेकर के गए और आपने उस्ट्रक्चर को तोड़ा वो घरत वार सेवकों प्रिए क्वोट प्रिए लेकिन लेकिन सत्य क्या है विवेक जी सत्य क्या है कि जिस दिन वो धांचा गिरा था उसके बाद बीज़िपी की एक रही क्यों गिरा और कल्यान सिंग ने बोला राम लाला के लिए एक सरकार क्या जाएगा जिसको मस्जिद करें थे उसको तोड़ा गया अब यह जितना विलाप करेंगे उसकोई फर्क नहीं पड़ेगा यह मंदिर बनने वाला है विलाप करेंगे यह जब देखेंगे ना इनकी उमर घटेंगे में बोला हम लंगा नीं करिए और बढ़ाएं को अब जो आदमी खुद करता है कि मैं अधिस्टो नास्तिक हूं हु हूं लेकिन लिख्त मानता है नी उसे क्या बात करना है वही हम लोग अपने श्रदा को बाट हमारे शादा का अपमान करने की निए बैठ गए हैं यह इतने कमुनिस्ट हैं कलंग के इस देश पे विश्ट में से इंका समापन हो रहा है अरे वर्ल्ड वे खतम औरे कंजी अपोस करिए गाए हम अपोस करेंगे बिल्कुल आप भी करने हैं जब यह तारीख पढ़ेंगे लोग तो यह भी कहेंगे कि जो जूट फेलाया गया था कि मंदिर तोड़कर मस्जिद बनी है सुप्रीम कोट ने उसको भी नका रहा है कि हमें ऐसा कोई शाक्स नहीं मिला यह तारीम कोट ने तार फेलाया जिसके नतीजे में यह बना लगा यह बना मत कीजी पीच में बोलूगा देश था और आफ वासला पर करने होती है उसको जाने निदेन का ने पूलगा मैं बिल्कुल बोलूँगा मैं आप मेरे देश के सुप्रीम कोट पर समय को हम बोले भी ना राजो सभा क्यों दी गई? क्यों नहीं दे सकते? नहीं दे बताई हैं अब राजी सभा नहीं मिली ये लोगों को उससे पहले सुप्रीम कोर्ट के जज को राज सभा मिली फिर इस्तिफा देके फिर लोक सभा लड़वाया यहां तक की है, आईए हमें ग्यान देरें और सुई कहींगे सम्विर्धान की बात मांतें लेकि सुप्रेम कोर्ट के अरोप लगा रहे हैं मैं पिर भी बीच में बोलूँगा मैं सिर्फ यह कहना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान की जो तारीख है का आप नहीं है. बहुत अच्छी तारीख है, बहुत अच्छी तारीख हिंदустान की. यह संसκिरिती के बात परदानमंतरी जी ने किया है, वो संस्किर्थी पता क्या है ? representa हिंदू, मुस्ल्मान, शिक हिसाई अपने धर्म पर अमल करते हुए आजादे के साथ खुली फजाओं में जी सकें ये नफरत का जो बाजार आज गरम किया गया है 2014 के बाद में ये संस्किर्टी नहीं इंग्रेज ने किया था आज आप इंग्रेज को अच्छा कहते हैं और जिनों ने इसको अखंड भारत बना उनको गाले लेते हैं इनों ने कहा हिंदू, मुस्लिम, सिख, हिसाई, सब एक साथ मिलके रहे हैं ये मारी देश की शंस्कृती है बहुत अच्छी बात है भाई साब ये बात असमें संतावन इस्लामिक राष्टों को भी समझा दीजिए कि वहां पे सब धर्म लोग को रहने दें पाकिस्तान को को इसे में देश आपको मंदिर बनाके दे रहा है और आप उसी माँ जाहिए भाई से आप दोनों भाईों से मेरा निवीदन है आप दोनों बड़े वरिष्ट है आप से निवीदन है आपने बोला देखिए ये हैं बताईए इन 57 इस्लामिक देशों में से लोगतंत्र कहां है हिंदुस्तान में लोग तंतर है हिंदुस्तान में मैं सवाल पूछा सब्सक्राइब और लेकिन हमारे भारत में अफसोस होता है कि मेरा भारत तो सबसे बरी डेमोक्रेसि है। मुझे गर्व है भारत पर लेकिन हैं क्या हो रहा है टार्गेट किलिंग हो रही है कभी मनीपूर में होता है कभी पात करें आप लोग दिवाने हो रहा है मिटलीस्ट के वह आपको अपनों भी नहीं बनते लेकिन आज चलते चलते मैं जरूर एक बात कहूंगा निशकर्ष के बीजेपी ने अपनी जर्णी दो सीटों से शुरू करी दो से असी पे गए असी से एक सो बीस पे गए एक सो बीस से फिर एक सो दस पे आए फिर एक सो साथ पे गए फिर एक सो असी पे गए फिर दो सो बहत्तर तेहत्तर पे गए फिर तीन सो तीन पे गए और जो लोग राम रच देते हैं शायद विधी का विधान यही था और अब जब राम लला का बव्वे मंदिर दिव्वे मंदिर तैयार हो चुका है बाइस जन्वरी दो हजार चौबिस को वहाँ पर प्रान प्रतिष्टा के साथ राम लला विराजबान हो जाएंगे तब सोचिये नजारा क्या होगा फिलाल आज की चर्चा में इतना ही आपने इस कारेकरम को देखा आपका बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद और राम राग